गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम मेरे संग की औरतें के आगे का सार देखते हैं। लेखिका हमें हमने इसमें देखा था कि लेखिका की नानी का व्यक्तित्व कैसा है। उसमें आगे देखें, लेखिका नानी के संबंध में आगे बताते हुए कहती हैं कि जब नानी को अपनी मृत्यु निकट जान पड़ी तो उन्होंने अपनी बेटी, उन्हें अपनी बेटी की चिंता सताने लगी। उनकी बेटी बड़ी हो रही थी, उस, वो विवाह योग्य थी तो उन्हें लगा कि मेरी मृत्यु से पहले मेरी बेटी का विवाह हो जाना चाहिए। उन्होंने पर्दे को छोड़कर नाना जी से अपने, उनके मित्र स्वतंत्रता सेनानी प्यारे लाल जी से मिलना चाहा। उनके नाना के एक मित्र थे प्यारे लाल जी, उन्होंने ये लिहाज छोड़ा कि हम उन्हें शर्म छोड़कर उनको, उनसे मिलने की इच्छा व्यक्त की। नाना जी ने अपने मित्र को तुरंत पत्नी के सामने प्रस्तुत कर दिया। नानी जी ने उनसे वचन लिया कि उनकी बेटी का विवाह वे ही तय करेंगे, अर्थात उनके नाना जी के मित्र जो प्यारे लाल जी एक स्वतंत्रता सेनानी थे, उन्होंने अपनी बेटी के विवाह की ज़िम्मेदारी उन्हें सौंपी और उसका विवाह आज़ादी के सिपाही के साथ करवा देंगे। लेखिका समझ नहीं पाती कि अपनी आज़ादी से बेखबर उस औरत के मन में देश की आज़ादी के लिए ऐसा जुनून कैसे सवार हुआ होगा। वास्तव में लेखिका की नानी ने अपना जीवन अपने ढंग से जिया। वह दूसरों के ढंग से जीने के लिए विवश नहीं थी। उनके लिए यही असली स्वतंत्रता थी कि ना तो वो किसी दूसरे के जीवन में दखलंदाजी करती थीं और वो अपना जीवन भी स्वयं अपने ढंग से जीती थीं। इसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.